निर्गमन अध्याय तीस फिर धूप चलाने के लिए बाबुल के लकडी की वेदी बनाना उसकी लंबाई एक हाथ और चवडाई एक हाथ की हो वह चौकोर हो और उसकी उचाई दो हाथ की हो और उसके सिंग उसी तुकड़े से बनाये जाए और वेदी के उपर वाले पल्ले और चारो और की अलंगों और सिंगों को चोके सोने से मड़ना और इसकी चारो और सोने की एक बाड बनाना और इसकी बाड के नीचे इसके दोनों पल्ले पर सोने के दोदो कड़े बनाकर इसके दोनों और लगाना वे इसके उठाने के डंडों के खानों का काम देंगे और डंडों को बबुल की लकड़ी के बनाकर उनको सोने से मढड़ना और तू उसको उस परदे के आगे रखना जो साक्षी पत्र के संदुक के सामने है अर्थात प्रायस्चित वाले ढखने के आगे जो साक्षी पत्र के ऊपर है वही मैं तुछ से मिला करूँगा और उसी वेदी पर हारून सुगंदित धूप जलाया करे प्रति दिन भौर को जब दीपक को ठीक करे तब वह धूप को जलाये तब गोधूली के समय जब हारून दीपकोंद को जलाये तब धूप जलाया करे यह धूप यहवा के सामने तुम्हारे पीड़ी-पीड़ी में नित्य जलाया जाए और उस वेदी पर तूम और प्रकार का धूप न जलाना और न उस पर होम बली और न अन्न बली चढ़ाना और इस पर अर्ग देना और हारून वर्ष में एक बार इसके सिंगों पर प्राइस चित्त करें और तुम्हारी पीड़ी-पीड़ी में वर्ष में एक बार प्राइस चित्त के पाप बली के लोहू से इस पर प्राइस चित्त किया जाए यहां यहवा के लिए परमपवित र जब तू इस्राइलियों की गिंती लेने लगे तब वे गिनने के समय जिनकी गिंती हुई हो अपने अपने प्राणों के लिए यहवा को प्रायश चित दे जिससे जब तू उनकी गिंती कर रहा हो उस समय कोई विपत्ती उन पर न आ पड़े जितने लोग गिने जाए वे पवित्र स्थान के शेकिल के लिए आधा शेकिल दे यहा शेकिल बीस गेरा का होता है यहवा की भेट आधा शेकिल का हो 20 वर्ष के वा उससे अधिक अवस्ता के जितने गिने जाए उनमें से एक एक जन यहवा की भेट दे जब तुम्हारे प्राणों के प्राइस चित्त के निमित यहवा की भेट दी जाए तब न तो धनी लोग आधे शेकिल से अधिक दे और न कंगा लोग उससे कम दे और तु इस्राइलियों से प्राइस चित्त का रुपया लेकर मिलाप वाले तंबू के काम मिलाना जिससे वह यहवा के सन्मुख इस्राइलियों के समरनाथ चिंध ठेरे और उनके प्राणों का प्राइस चित्त भी हो और यहवा ने मुसा से कहा दोले के लिए पीतल की एक होदी और उसका पाया पीतल का बनाना और उसे मिलाप वाले तंबू और वेदी के बीच में रख कर उसमें जल भर देना और उसमें हारुन और उसके पुत्र अपने अपने हाथ पाव दोया करें जब जब वे मिलाप वाले तंबू में प्रवेश करें तब तब वे हाथ पाव जल से धोये नहीं तो मर जाएंगे और जब जब वे वेदी के पास सेवा टहल करने अर्थात यहोवा के लिए हव्वे जलाने को आए तब तब वे हाथ पावंध होये नहो की मर जाएंगे यह हारुन और उसके पीड़ी-पीड़ी के वंश के लिए सदा की वीधी ठेरें फिर यहोवा ने मुशा से कहा तू मुख्य मुख्य सुगंद द्रव्य अर्थात पवित्र स्थान के शेकल के अनुसार 500 शेकल अपने आप निकला हुआ गंधरस और उसका आधा अर्थात 800 शेकल सुगंदित डाल चिनी और 500 शेकल तज और एक हिन चलपाई का तेल लेकर उनसे अभिशेक का पवित्र तेल अर्थात गंधी की विक्ति से तैयार किया हुआ सुगंदित तेल बणाना यहां अभिशेक का पवित्र तेल ठेरें और उससे मिलापवाले तंबू का और साक्षिपत्री के संदुक का और सारे सामान समेत मेज का और सामान समेत दिवट का और धूखवेदी का और सारे सामान समेत होमवेदी का और पाय समेत हवदी का अभिशेक करना और उनको पवित् और जो कुछ उनसे छूजाएगा वहाँ पवित्र हो जाएगा फिर हारुम का उसके पुत्रों के साथ अभिशेक करना और इस प्रकार उन्हें मेरे लिए याज़क का काम करने के लिए पवित्र करना और इस्राइलियों को मेरी यहाग्या सुनाना कि वहाँ तेल तुम्हारी पीढी-पीढी मेरे लिए पवित्र अभिशेक का तेल होगा वहाँ किसी मनुश्य की देह पर न डाला जाए और मिलावट में उसके सामान और कुछ न बनाना वहाँ तो पवित्र होगा वहाँ तुम्हारे लिए पवित्र होगा जो कोई उसके समान कुछ बनाए वा जो कोई उसमें से कुछ बराए खुलवाले पर लगाए वह अपने लोगों में से नाश किया जाए फिर यहवा ने मुसा से कहा बोल नखी और कुरुंद से सुगंद द्रव्य निर्मल लोबान समय ले आना ये सब एक तौल के हो और उनका धूप अर्थात लोन मिलाकर गंधी की रिती के अनुसार चोखा और पवित्र सुगंद द्रव्य बनवाना फिर उसमें से कुछ पीसकर बुकनी कर डालना तब उसमें से कुछ मिलाप वाले तंबो में साक्षी पत्र के आगे जहां पर मैं तुछ से मिला करूंगा वहां रखना वह तुम्हारे लिए परम पवित्र होगा और जो धूप तू बनवाएगा मिलावट में उसके समान तुम लोग अपने लिए और कोई सुगंद के लिए उसके समान कुछ बनवाए वह अपने लोगों में से नाश किया जाए